Hello Everyone, Welcome to Thripta Innovations आज के इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि आप Relay Accounting Software में आइटम को डिलीट कैसे कर सकते हैं इसके लिए हम यहाँ पे Master, Item, Add, Edit पे एंटर करेंगे Name, यहाँ Enter की प्रेस करके जिस आइटम को डिलीट करना हो उसे यहाँ List में से टाइप करके Select कर लेना है हम यहाँ पे Gray One आइटम को डिलीट करना चाते हैं तो हम यहाँ Gray One टाइप करके Select कर लेंगे और उसके बाद हम यहाँ पे Tab की को प्रेस कर देंगे Next हम यहां पे Delete key को press कर देंगे Delete, Yes, No अगर इस आइटम को डिलीट करना है तो यहां पे Yes पे एंटर कर देना है आइटम डिलीट हो जाएगी अगर इस आइटम का कोई transaction exist नहीं करता होगा तो अगर आइटम का कोई transaction होगा तो यह आइटम डिलीट नहीं होगी हमने यहाँ पर आइटम को डिलीट कर दिया है इसलिए यह आइटम अब लिस्ट में शोर नहीं हो रही है इस तरह से आप रिलाए में आइटम को डिलीट कर सकते हैं अगर आपको यह वीडियो helpful लगा हो तो प्लीज इसे like, share and subscribe जरूर करें थांक यू फर वाचिंग दे वीडियो